Namaskar Doston, बिहार में Lalu Yadav ने भारतीय जनता पार्टी के गढ़ को ध्वस्त करने के लिए ऐसा जाल बिछाया है जिसमें बीजेपी का फंसना अब तय माना जा रहा है। दरअसल Lalu Yadav ने अपनी दूसरी बेटी rohini acharya को सारण लोकसभा सीट से उम्मीदवार बनाया, जो कि बीजेपी का गढ़ माना जाता है, और अब रोहिणी इस सीट को फतेह करने की पूरी तैयारी में लगी हुई हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि रोहिणी अपने चुनावी अभियान के लिए, चुनावी प्रचार के लिए अब तैयारियां शुरू कर चुकी हैं। अपने भगवान यानी कि अपने पिता Lalu Yadav और माता राबड़ी देवी का आशीर्वाद लेकर वो चुनावी मैदान में प्रचार करने के लिए निकली हैं। ये तस्वीर आप देख रहे हैं दोस्तों अपनी स्क्रीन पर, इसमें रोहिणी Lalu Yadav और राबड़ी देवी के सामने हाथ जोड़कर उनका आशीर्वाद लेती हुई दिखाई दे रही हैं। माँ बाप के आशीर्वाद के साथ वो अपनी नई यात्रा की जो है शुरुआत कर रही हैं। Lalu Yadav भी उनके सर पर हाथ रख के अपना आशीर्वाद दे रहे हैं। दोस्तों, ये Lalu Yadav की वही बेटी हैं जिन्होंने अपनी किडनी देकर के अपने पिता की जान बचाई थी। अब उन्हें जनता का खूब प्यार, खूब समर्थन मिल रहा है। जब वो चुनाव प्रचार के लिए निकली तो उनके समर्थकों ने हजारों की संख्या में उनका जो है हौसला बढ़ाया, हजारों की संख्या में लोग वहां पर खड़े हुए थे, जिसके बाद से ही ये कहा जा रहा है कि इस सीट पर रोहिणी का जीतना अब लगभग तय माना जा रहा है। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी को इस सीट से बिहार में मुश्किलों का सामना इसलिए भी करना पड़ रहा है क्योंकि बीजेपी के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने लालू की बेटी को लेकर के कहा था कि लालू ने रोहिणी से किडनी के बदले टिकट का सौदा किया है, जिसके बाद से ही बिहार वासियों में बीजेपी को लेकर आक्रोश बढ़ गया था। लोग नाराज थे कि कोई भी एक बाप बेटी के रिश्ते के बारे में इस तरीके की अभद्र टिप्पणी कैसे कर सकता है, और वो सभी लोग सत्ता परिवर्तन का मूड बना चुके थे। इसके अलावा अब आप बिहार की सारण सीट का जो गणित है उसे भी समझ लीजिए कि आखिर ये बीजेपी का गढ़ क्यों कहा जाता है और इस पर Lalu Yadav ने कैसी चाल चली है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि ये जो सारण सीट है, यहाँ से 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी प्रत्याशी rajiv pratap rudy ने आरजेडी प्रत्याशी चंद्रिका राय को हराकर जीत हासिल की थी। जिससे पहले 2014 के लोकसभा चुनाव में इसी बीजेपी प्रत्याशी rajiv pratap rudy ने ही आरजेडी पार्टी के उम्मीदवार Lalu Yadav की पत्नी राबड़ी देवी को हराकर जीत हासिल की थी। और 2014 की इस लोकसभा सीट में जो जीत का अंतर रहा था वो करीब करीब चालीस हजार से ज्यादा का रहा था। लेकिन इससे पहले अगर आप गौर करेंगे दोस्तों तो आरजेडी उम्मीदवार Lalu Yadav ने बीजेपी के उम्मीदवार rajiv pratap rudy को हराकर जीत हासिल की थी। दोस्तों, ये आंकड़े हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ये साल 2024 है और इस बार Lalu Yadav ने अपनी बेटी को उस सीट से उम्मीदवार बनाया है जिस सीट से वो दो बार जीत हासिल कर चुकी हैं। इससे पीछे की रणनीति ये है कि जब बीजेपी के नेता rohini acharya को लेकर एक भद्दा कमेंट करते हैं तो इससे न केवल सारण की जनता बल्कि पूरे बिहार की जनता प्रभावित होती है। ये तो मात्र एक कारण रहा। इसका दूसरा कारण ये भी है कि जब बिहार में सत्ता परिवर्तन हुआ और नीतीश बीजेपी के साथ जाकर एक बार फिर से मुख्यमंत्री बने तो बिहार की जनता काफी नाराज हो गई थी, लोगों में काफी आक्रोश उस समय भी था, जिसके बाद लालू के बेटे जो हैं तेजस्वी यादव, इन्होंने एक जनविश्वास यात्रा निकाली थी, आपको याद होगा। इस यात्रा में उन्होंने लोगों का काफी समर्थन हासिल किया था। वो जहां भी रैली लेकर जाते थे वहां पर एक जनसैलाब उमड़ आता था, लोग काफी उनका समर्थन करते थे। और इसी सबको देखते हुए दोस्तों Lalu Yadav ने रोहिणी को सारण सीट से उम्मीदवार बनाया है, क्योंकि वो उस सीट से भारतीय जनता पार्टी को हराकर ये साफ संदेश देना चाहते हैं कि इस बार इंडिया गठबंधन ने मोदी सरकार और भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ा दी हैं और कड़ी चुनौती दी है। पर दोस्तों आपको क्या लगता है कि इस बार बिहार के साथ साथ पूरे देश में आ, कुछ बड़ा खेला होने वाला है? आपको क्या लगता है? अपनी राय में कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।